नमस्कार आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सिक्सा सबकों में जिसके अंतरगत हम लोग एनाई यूस की माध्यमिक अक्षा यानि हाइज स्कूल का व्यवसाय अध्यन विशे पढ़ रहे हैं तो व्यवसाय अध्यन विशे के अंतरकत हम लोग पाठेकरम चार पढ़ रहे हैं इसका शीशक है क्रय विक्रय तथा वित्रण तो इसमें भी हमने जो पाठ बारा है वो प्रारम कर दिया है जिसका शीशक है क्रय विक्रय तो इसमें हमने पिछले वीडियो था उसमें क्या जा कि क्रय विक्रय का मतलब क्या होता है क्रय का मतलब होता है किसी आप मुद्रा देकर किसी भी वस्तु या संपत्ती का जो मालिकाना हक है वो प्राप्त कर लेते हैं और विक्रयता जो होता है विक्रय करता है और मुद्रा के बदले में वो संपत्ती या वस्तु का जो मालिकाना ह या स्वामित्तु है वो हस्तांत्रण कर देता है फिर हमने क्रेय विक्रे की अउधरना के बारे में जाना था फिर पड़ा था कि नकत और उधार क्रेय विक्रेय कैसे होता है और आजकल का जो जमाना है जो आजकल का यूग है इसमें उधार क्रेय का बहुत बड़ा महत्व होत कि अधिकतर जगे पर आपको यह दिखाई देता है कि लोग उधार में भी समान देते हैं ठीक है और उसकी साहता से भी लोग अपने व्यवसाय को बढ़ा पाते हैं तो उधार क्रय और विक्रय का भी बहुत महत्व है इसके पास शाहत हमने क्रय की पद्धियों के बारे में प विलंबित किस्त पद्धिती और किराय क्रय पद्धिती इन दूनों के बीच में हम अंतर आज जानते हैं तो जो विलंबित किस्त पद्धिती होती है जिसके कि अंतरगत एक किस्तें बांद देता है जो दुकांदार होता है आपको समान दे देगा और आपको उसका जो भु पूरी किस्ते हैं उसमें भी होता किस्तों में भुक्तान है केवल एक स्वामित्तु का अंतर दोनों में आता है तो एक करकिस के अंतर जान लेते हैं यह मूलता है विक्रय का अनुबंध है विलंबित किस्त जो पदिती है यह मूलता है वस्तों को किराय पर लेने का उनके मद्ध किया जाता है वो आप चाहें तो उस अनुमंद को उसका पंजी गरण भी करा सकते हैं उसको रेजिस्टर्ड कॉंट्रेक्ट बोलते हैं और या फिर आप वैसे भी आपस में रेजिस्टरेशन बिना रेजिस्टरेशन के भी अनुमंद कर सकते हैं इसके पश्चा प्राय करहें पस दित हैं उसके अंधर पूरी किस्टो के बुक्तान तक स्वामित्यू विक्रेता के पास ही रहता है क्रेता के पास बीच में ही पूरी मुल्ली का भुकतान करे क्रेय का विकल्ब होता है ठीक है तो अगर क्रेटा चाहे तो वो बीच में ही अगर पूरा मुल्ली का भुकतान कर देता है वस्तू के तो उसका जो सौमित है वो बीच में भी उसके पास हस्तांतिरत हो सकता है ठीक है अगला है क्रेटा द्व बची फी मूली राशी के लिए दावा कर सकता है। उसका दावा बनेगा क्योंकि उनके बीच में एक contract है लेकिन वैं उस वस्तू को वापस नहीं ले सकता है। साथ ही किरेटा भी खरीदी वी वस्तू को वापस कर सेजडे राशी को समायुजित नहीं करवा सकता है क्रेता भी वापस नहीं कर सकता है और विक्रेता भी वापस नहीं ले सकता है लेकिन जो विक्रेता है अगर क्रेता किसी थरीके से उसको भुक्तान नहीं कर पा रहा है तो उसके विरुद्ध न्यायले जाकर नियाले से उसमें समाधान करवा सकता है इसके पश्चात है जो किराय करपत दिती है उसमें करेता किसी भी समय करे की वस्तू को लटा सकता है वो फ्री होता है वो जब जब चाहें उसको वापस कर सकता है साथ ही विकरिता भी भुकटान में चूब होने पर क्रेता से वस्तु वापस ले सकता है ठीक है तो यह एक बहुत बड़ा अंतर है दोनों में अगर किराय क्राय पन्दिती में कोई भी चूब होती है आपके किस्त नहीं दे पाते ह们 किराया नहीं दे पाते हैं तो वो जो विक्रेता है वो आपसे माल वापिस लेने के लिए पूरा उसका अधिकार होता है ठीक है इसके पस्चात है भुक्तान की विधियां भुक्तान की तीन विधियां प्रचलन में हैं पहला है तुरंद भुक्तान, दूसरा है अस्थगित या विलंबित किस्ति यूजना और तीसरा है साख की अवधी के अंत में अस्थगित यानि की विलंबित भुक्तान तो ये किस प्रकार से इनको देखते हैं कि क्या-क्या इनमें खूबिया हैं क्या इनकी विशेश्चता हैं तो तुरंद भुक्तान जैसे नाम से ही जाहिर हो रहा है कि इसमें क्या होगा आपको भुक्तान तुरंद करना पड़ेगा ठीक है तो तुरंद भुक्तान में क्रेता विक्रेता की पूरी रासी का भुक्तान नकत करता है यदि विक्रेता को सुविकार है तो वो भुक्तान चैक, ड्राफ्ट अत्वा क्रेडिट कार द्वारा भी कर सकता है ये तीनों भी option अगर विक्रिता चाहे और विक्रिता की रजवन्दी पर ये विक्रिता को ये तीनों option भी वो दे सकता है वास्तव में विक्रिता चेक द्वारा भुक्तान प्राप्त करने के लिए बाद नहीं होता ये ज़रूरी नहीं है कि वो मान जाए और उसको आप जवरस्ती प्रैश भी नहीं कर सकते आप जवरस्ती नहीं कर सकते उसके साथ कि आपको चेक में ही भुक्तान लेना होगा जब तक कि इस संबंद में दोनों में कोई इसपस्ट अत्वा अंतर नहीत समझोता ना हो जब तक दोनों में पहले बात ना ऊगई हो कि मैं आपको चेक से भुक्तान करूंगा, इस प्रकार के लेंद देन फूटकर विक्रेब हैं, जिसमें भुक्तान की रासी छोटी होती है, साधान चलर्ण के पास थोग वेपारी के पास आता है, और फिर लास्ट में जाता है फुटकर वेपारी के पास जो कि उसको किसको बेजता है वो भुगताओं को बेजता है ठीक है तो फुटकर वेपार में फुटकर विक्रह में यो तुरंद भुगतान वाली प्रणाली काम में लाई जाती है अगला है अस्थागित या विलंबित किस्त योजना आपको ने बहुत जगए ये आजकल चीज देखी होगी लोग EMI पर समान खरीदते हैं तो जो EMI पर आप समान खरीदते हैं किसी की भी दुकान से जाकर उसको हम अस्थाई विलंबित किस्त योजना कहते हैं तो ये जो ज्यद्ध लोग उसको खरीद पाएं, आप ज्यादा-ज्यद्ध लोग के खरीदने की पहुंच में बनाने के लिए, जो थोड़ी महेंगी वस्तुय होती हैं, जो टिकाओ वस्तुय होती हैं, जैसे फिरिज या A.C. या टी वी इस प्रिकार की वस्तुय हैं, बड़े उपयोक कि उनके अंदर यह जो दुखानदार है यह EMI यह किस्त का उप्षन आपको दे देते हैं तो उसमें क्या होता है इसे आज खरीदें भुकतान बाद में करी योजनभी कहते हैं मतलब आज आप खरीद के ले जाएं समान और भुकतान उसका बाद में करें इस पद्दिति में क् बुकतान विक्रेटा को एक नाम मात्र की रकम देता है जिसको बोलते हैं डाउन पेमेंट क्या वोलते हैं नाम मात्र की होती है जैसे अगर आप 20,000 रुपे का मतले कोई आपने फ्रीज खरीदा माल लिए तो जो आपको दुकांदर कहेगा आपको केवल 10 परतिशत डाउंपेमेंट करना है तो एक नाम मात्र की रकम आप देंगे केवल 2,000 रुपे देंगे और फ्रीज अपने घर ले हालो हो में करता है यह किस्त एक निधारित रासी होती है जो वीकर्यात को प्रतिमा अतवा हर तीन महीने के बश्चात दी जाती है तता कुल भुकतान राशी नियरासी तता उस पर वियाज मिलाकर होती है और यह जो वियाज़ वली बस मात है आज 두ैसीय olvी आती है जिसमें की कोई किसी भी प्रगार का ब्याज विक्रेता से नहीं वसूल करता है वो कहता है कि आप ब्याज मुक्त जो है उसके तहत इसको आप ले के जाईए हमारे सामान को हमारे प्रोडक्ट को यह से मान लिजा अगर कोई 20,000 रुपे का टीवी मिल रहा है बजार में और आप उसमें केवल 2,000 रुपे का डाउन पेमेंट कर रहे हैं तो आपके बचे कितने 18,000 रुपे बचे तो 18,000 रुपे का पेमेंट आप 10 हर मेहने की 10 एक महा वाली किस्तों में करेंगे तो दस महा में आप किस्तों में कर देंगे तो केवल आपको एक किस्त के अठारा सो रुपे देने पड़ेंगे और अठारा सो रुपे आप दस महने में देखे आप जो टीवी या फ्रिज जो भी आप लिना चाहते हैं 20,000 रुपे मुल लेका 2,000 रुपे पहले दीजिए और 10 किस्ते दे दीजिए अठारा ठारा सो रुपे की जिदो की बिना ब्याचकी आपको देना पड़ेगा तो इस प्रिकार की जो योजनाय हैं ये भी विक्रेता देते हैं क्रेताओं को अब है साख की अवधी के अंत में आस्थागित विलंबित भुक्तान साख आपको पता है स साख दावे को कहते हैं भुक्तान प्राप करने के दावे को साख का जाता है तो कई बार जो बड़े वेपारी होते हैं जब वो उत्पादक से माल लेते हैं तो वो उत्पादक को कुछ समय के पस्चाद भुक्तान करते हैं तो उत्पादक उनको कुछ उनकी साख के नुसार यह उनकी जो credibility है जो उनके credit है बजार में उसके हिसाब से उधार देते हैं समान ठीक है तो उधार समान देंगे साख के अफ़ी माली जो उनने कहा तीन महेंने के अफ़ी के अंदर गद आपको भुक्तान करना है और उसमें एक फायदा वह यह देते हैं, अगर आप तीन महने से पहले भुक्तान कर देते हैं, तो वो कुछ आपको उसके अंदर डिसकाउंट ओफर करते हैं, उसको कैस डिसकाउंट बोलते हैं, तो अगर आप तीन महने से पहले कुछ पैसा दे देते हैं उनको, तो उस पह आपको discount देदेते हैं ठीक है तो वस्तू के उधार विक्रे होने पर क्रेता को साख कियो धी माना तीन मेहने के समापती वर भुक्तान करना होता ये तीन मेहने के वह एक फिससे पहले बुक्तान करना है तो विक्रियता बिशेश चूट दे सकता है ठीक है इसे वह बीचक में देतीती से पहले तुरंट भुक्तान के लिए सुध्धर राशी के रूप में दिखाता है मतलब दो राशियां वो दिखाएगा 1 होगी दे टी curly से पेहले की राशी और एक होगी देती थी के बाद की राशी जो देती थी के पहले के भुकतान की राशी होगी जो सुद्ध राशी होगी वो जो बाद वाली राशी है उससे कम होगी ठीक है क्योंकि उसके अंदरे एक विशेश चूट सम्मिलित होगी जो की भुकतान आपको जो अब दी गई है कोई विक्रियता माल को बेशता है बड़े लेवल पर ठीक है यहां बड़े विक्रता की बात कर रहे हैं तो उसमें क्या होता है प्रकृरिया एक process follow की जाती है प्रक्रिया का पालन किया जाता है वो प्रक्रिया किस प्रकार से होती है वो प्रक्रिया शुरू होती है पूस्ताज से सबसे पहले जो क्रेता है वो पूस्ताज करता है कई सारे भी क्रेताओं से मिलता है उनके माल के बारे विवर्मन लेता है उनके माल की निकम में जो कितनी मुल्य है वो जानता है और किस प्रकार से भुक्तान करना है ये सारी सरतें वड़तें वो जानता है सबसे पहला step हो गया पूस्ताज फिर होता है निर्ख जिसको बोलते हैं इंगलिस में quotation तो जो विक्रेता है वो क्रेता जब उसे पूस्ताज करने किया तो विक्रेता उसको एक निर्ख उपलप्त कराता है या quotation उपलप्त कराता है जिसमें कि उस वस्तु या सेवा का जो मुल्य है वो रिखा रहता है और साथ-साथ कि वो मुलिक कितने दिन के लिए बैद है वो लिखे होती है चीज और उसकी जो और शड़ते हैं कि किस प्रकार या फिर जो उसने rate दिये हैं, उसमें माल की delivery के पैसे भी लिखे हुए हैं, माल की delivery रेल के माध्यम से होगी, या फिर सड़क परिवहन के माध्यम से आपके पास भीजेगा, ये सारी जो सड़ते हैं, वो निर्ख के अंदर उलेखित होती हैं, ठीक हैं? इसके पच्चात है क्र क्रेता से आदेश की प्राप्ति, अब जब निर्ख उसने देखी क्रेता ने, उसको वो चीज पसंद आई, उसने का ठीक है, ये शर्ते हैं, उसको सारी मंजूर हैं, तो उसके बाद क्रेता एक order प्लेस करेगा, एक आदेश देगा विक्रेता को कि हाँ भी ये आप हमको माल दे दीजे, और इतना किलो माल हमको चाहिए ये इतने number of units हमको चाहिए, तो ये तीसरा एस्टेफ हो गया, आदेश की प्राप्ति होगी क्रेता से, किसको विक्रेता को, इसके पस जात है आदेश की पूर्ती, पिर जो विक्रेता है, जो आदेश उसको प्राप्त होगा क्रे उसके विश्वशनिता कुछ संदेह के से परे है, तो वो उसको आजिसकी पूरती करेगा, उसको सारा माल उपलब्द कराएगा, फिर कराने से पहले वो उसका बीजक तियार करेगा, जिस बीजक में लिखा हुआ कि कितने रुपे का माल है, और कितना पैसा उसको भुकतान करना है किसको कृता को फिर वो ग्रहाक का खाता अपनी है खोलेगा अपनी जो एकाउंट होते हैं उसके उसके उसका नाम चड़ाएगा अगर वो नया ग्रहाक है तो चड़ाना पड़ेगा नाम अगर वो नया गरहाक नहीं है पुराना गरहाक है तो उसका खाता पहले सी उसके यहां होगा उसके अंदर वो एंटी कर देगा कि इतना माल इसको हम दे रहे हैं और इतना पैसा इसके उपर हमारा बनता है ठीक है इसके पस्चात है प्रेशन और सपुर्दगी प्रेशन का मतलब माल को भेजना और सपुर्दगी मतलब उसको देना जो करेता है ठीक है तो प्रेशन मतलब आपने ट्रक में माल लोट किया और भेज दिया अब जो ट्रक लेके आप उसके पास गए जो ग्रहक है आपका जो क्रेता है और उसके पास जाके माल उसको हैंड ओवर कर दिया उसको बोलेंगे सुपूर्दगी फिर है माल की सुपूर्दगी लेना यह माल की सुपूर्दगी कौन लेगा क्रेता माल की सुपूर्दगी लेगा तो आपने क्रेता के घर पर या जो उस माल की कंडिशन को देखके उसके हिसाब से उसको एक सर्टिफिकेट देना होता है कि हाँ वही हमने माल सही सलामत रिसीव कर लिया उसके पस्चार जो अगला स्टैप आता है वो है भुकतान करना अब जब माल आपके यहां पहुंच गया तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप ज कहीं प्रकार से आप भुकतान कर सकते हैं जो हमने पिछले पड़ा ठीक है कहीं सारी वीधियां है आस्थागीत विलंबित वो जो सारी वीधियां थी वो सारी उनमें से किसी वीधि का उपयोग करके आप दे सकते हैं इसके पश्चात है असुध्यों का संसोधन क्योंकि आम यहो सकता है कुछ पैसा आपको किरिता ने कम दिया है Doonu conditions हो सकती है तो इन असूध्यों का सलभन भी अंत्में किया जाता है इस प्रकार से जो विक्राइक पार्शक वो समाप्त हो करेंगे और वस्तु की गुणवत्ता कैसी है कैसी क्वालिटी की वस्तु आपके पास है ठीक है वो उसके लायक है या नहीं है क्रेटा को वो ऐसा तो नहीं क्रेटा के लिए सब स्टेंडर्ड हो मतलब थोड़ी नीची के स्टेंडर्ड की हो यह पूस्ताज दित्यक सूचना के शौत जैसे समाचार पत्रों में विग्यापन बाजार की रिपोर्ट मोली सूची कोटेशन आदी से की जा सकती ह कई सारे जरिये हैं जिन्सकी की माद्यम से आप यह पूस्ताज कर सकते हैं मतलब आप चाहें तो प्राथमी कूप से सीधे-सीदे जो सेलर है उससे बात करना है या फिर दित्यक सूचना जो अखवारों में छपे होते हैं कई बार बजार में रिपोर्ट आती है कुछ मूली सूचियां उपलब्ध होती है जिसने की प्राइस दिये होते हैं चीजों के उनके बारें बताया भी होता है ठीक है ब्रॉशर्स होते हैं इन सबसे भी आप उसकी इंफर्मेशन ले सकते हैं तो साधार अनता है पूस्ताज से अभी प्राइस सीधे विकृता अत्वा विरिम विनिरमाता जो बनाते हैं समान को उनसे सूचना और एकत्रित कर से शिष्टम आपूर्ति करश्रोत कर निदा है लेने से तो आपको एक शमान लेना है तो उसके लिए आप क्या करेंगे चार-पांच जो उसको बनाने वाले लोग हैं या जो दुकानदार हैं जो उसको बेर करेंगे और फिर इसमें से किसी एक का सेलेक्शन करेंगे ठीक है तो ये पूश्टाच में आता है अगला है निर्ख तो जब आप सेलेक्शन कर लेंगे किसी विक्रेता का फिर आप उस से उस विक्रेता से कोटेशन प्राप्ट कर लेंगे तो संभावित करेता से पूश् विक्रेता छपे वे निर्क फर्म भी प्रयोग में ला सकता है, मतलब पहले से ही फर्म छपे रहेंगे, उसमें सारी की सारी कंडिशन्स लिखे होंगी, ऐसा भी कई बार क्रेता जो विक्रेता हैं वो प्योग में लाते हैं, फिर है क्रेता से आदेश की प्राप्ति, तो इच् आदेश प्राप्ति के पश्चात विक्रेता इसकी प्राप्ति की सुचना भेशता है और इस पर अपनी स्विक्रती परदान करता है आदेश पर प्राप्ति की तिथी सहीत महल लगा दी जाती है इसे एक संदर्व नंबर एक रेफरेंश नंबर दे जेते हैं जिससे कि इसको कर सकें बात में इससे को धूंड तकें तथा आदेश प्राप्ति पर रेइस्टर में इसकी प्रवस्टी कर दी जाती है यदि क्रेटा नया है अगर नया कोई ग्रहक आपका बना है तो विक्रेटा उसकी साख और वित्ती स्थितिकी आज भी करेगा कि यह हमारे साथ कुछ फ् संबंद में संतुष्ट है तो वह उसको वस्तु के विक्रेटा नेर्ने ले लेगा ठीक है अन्य था अगर वो संतुष्ट नहीं है तो उसको एक छमा पत्र दे देगा कि माफ किजएगा भाई सार्म हम आपको माल नहीं दे पाएंगी जिसको वह आदेश विकार करने में भेज दी जाती है ठीक है अब है अब जब यह प्राप्त हो जाएगा आपने उसको दे दिया कि हां भी ठीक है हम आपको जो माल है उसके आपपुर्टी के लिए तैयार है फिर आप क्या करेंगे अब आप जो विक्रेटा है वो बीजग तियार करेगा तो बीजग में पूर रहा करेंगे उसका बिल भेज़ता है इसकी एक प्रति विक्रेटा के पास भी होती है इसकी एक एक प्रति उतपादन विभाग अत्वा भंडार ग्रह होग तता लेखा जूखा विभाग में भी भेज़ते जाती है जो यह उतपादनिकाई होती ह pasti हैं इनके पास इंकी कंपनी के अंदर ही कहीं सारे विभाग बने होते हैं, एक उत्पादन विभाग होगा, एक भंडार ग्रह होगा, इस्टोर्स जिसको बोलेंगे, एक एक काउंट का डिपार्टमेंट होगा, एक आदमियों को देखने वाला जो मानुस अंसादन है, उनको देखने के एक विभाग होगा, एक मार्केटिंग वाला विभाग होगा, जो कि सारे जो मार्केटिंग वाली चीज़े हैं, जो परचार परचार करना है वस्तुम का उसका एक डिपार्टमेंट होगा, एक डिपार्टमेंट क्रे विकरे के लिए होगा, सेल्स डिपार्टमेंट इसको तो कहीं सारे विभाग होते हैं तो इसका क्या होगा जो यह बिल है उसकी एक प्रति उत्पादम विभाग को दे दी जाएगी और या फिर भंडार करे है और साथ में एकाउंट जो होता है जो आपका लेखा देखता है उस विभाग को भी भेज़ दी जाती है अब है ग्रहा क का खाता खुलना जैसे ही लेखा जोखा विभाग में बीचा की प्रती प्राप्त होती है खाता वही में ग्रहा के नाम का खाता खोल दिया जाता है तो जैसे ही जो लेखा जोखा विभाग है जहां पर लेखा यानि कि एकाउंट्स रखा जाता है तो वहां पर जैसे आप ब खाता खोल दिया जाएगा इस खाते में बेचे गए मालके बीजक का मूल्य साख उधार अवधी की छूट कितने समय का उधार दे रहे हैं और कितना अगर उधार की अवधी से पहले दे दे तो कितनी छूट देंगे ग्रहाग द्वारा किये गए भुकतान का ब्योरा इस सब जाता है यदि पहले से ही उसका खाता खोला हुआ है तो उसमें आवश्यक प्रिविष्टियां की जाती है अगर खाता पहले सही है तो फिर कुछ खाता खुलने की जरुवत नहीं है खाली आप उसमें एंट्री कर देंगे अगला है प्रेशन वह सपूर्देगी गोदाम अ जाता है कि आदेश के नुसार जो समान है वो है इसके प्रेशन खंड में जहां से माल भेजा जाता है वहां भेज दिया जाता है प्रेशित की जाने के प्रेशन नोट जो डिलीवरी का नोट है उसकी एक प्रती क्रेटा को भेज दी जाती है फिर है माल की सुपूर्दिगी विक्रेता से रेल्वे रसीद या ट्रांस्पोर्ट की रसीद प्राप्त करने के पश्चाइच करे जो है या उसका जो एजेंट है वो माल की पूरी राज़ कर लेते हैं उनको कर लेनी चाहिए य spécial we जहतय गंती है अगर माल खराब हो गया एडान्स पोटी में तो Wells humour इसकी कमपनी को गर्रिष्व से गिए प्रिष्ट tha उनकी और weapons बुक्तान पहले से ही तैसरतों के नुसार किया जाता है जितने समय का आपको साख क्या अवधी दिये उस अवधी के विभीतर आपको बुक्तान करना होता है आंतरिक वेपार में साधानते हैं भुक्तान मनी ओर्डर, चेक, बैंक ड्राफ्ट, बिनिमय पत्र, प्रतिग्या प अवत्र इन सबके माध्यम से किया जाता है, ठीक है? यदि ग्रहाक नियमित है, आपसे रेगूलर आपके आँसे समान लेता है, तो उनकी देद राशी निरधारित कर दी जाती है तथा ग्रहाक नियमित अंतराल पर भुक्तान करता रहता है, ठीक है? कभी-कभी विक्रिता खाता वीबन होती हो इसमें निमन मदें दी होती है यह यह चीजें उसके अंदर जो स्टेटमेंट कभी कबी विकता को जसमें सारी चीजह लिखिए उती होती के आपने कॉंट कोने स owns इस किस तारी को Kendall REPI दिए कि प्रक्रियता की और सेष धनराशी कितनी राशी क्रेटा की और बैलेंस है वह लिखा होगा ठीक है अब है असुद्धियों का संसोदन जाने पहले आपको बताया था कि कहीं बार इसमें कहीं चीजें में असुद्धि रह जाती है तो अब तक आपने पढ़ा कि वैवसाइक इन देन की प्रक्रिया क्रेटा द्वारा क्रेकी जानी वाली वस्तूं के संबंध में पूश्ता से प्रारंब होती है तथा विक्रेटा द्वारा आंतिम्बुक्तान कर देने पर समाप्त होती है यद भी माल को भेजने वा बीज़क बनाने में विक्रेटा पूरे ध्यान से अगर को लगा कि आप अपने कुछ ज्यादा पैसा ले लिया क्रेता तो आप वापस उसके जो खाते में कुछ पैसा जमा करा देगे जितना की जादा आ गया था ठीक है और उसको सूचित कर देंगे जमा पत्र के माध्यम से और दूसरा है नाम पत्र या credit letter credit note इसमें क्या होता है एक ऐसा प्रपत्र होता है जिसके द्वारा क्रेता को पता लगता है कि उसके नाम में एक निश्चे तरासी लिख दी गई है मतलब कि आपके उपर कुछ उधार है जो कि हमने आपसे वसूल नहीं किया पिछली बार जो हमने कुछ आपको दिया जो बिल दिया वो थोड़ा कम ले दिया बलकि आपके उपर निकल जादा रहा था पैसा ठीक है तो ये हमारा क्रे विकरे का जो चैप्टर है वो खतम हो गया अब हम लोग अगला चैप्टर जो कि है वितरण के माध्यम तो वितरण के जो different channels हैं distribution के उसके बारे में हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे तो तब तक के लिए धन्यवाद और फिर आप लोगों से एक पर अनुरोध है कि आप लोग हमारे इस चैनल को, हमारे वीडियो को, अपने दोस्तों, अपने परिचितों, ऐसे लोग जो किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ट से हाई स्कूल की कक्षा पढ़ रहे हो उनके साथ अवश्य शेयर कीजिए ताकि हमारी स्पहल का लाप वो लोग भी उठा सकें, धन्यवाद